Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आपका भी बैंक खाता है और आपका पुराना बैंक में खाता है और आप उस खाते के साथ यह गलती करते हैं तो आपको भारी नुकसान होने वाला है। और यह वीडियो देख करके आप नुकसान भी जान जाएँगे और बैंक में सीधा जाएँगे और सबसे पहले अपने पुराने खाते को या तो आप चालू करेंगे या फिर उसे परमानेंट के लिए बंद कर देंगे। जी हाँ साथियों, अगर आपका पुराना खाता बैंक में पड़ा हुआ है और आप यह गलती करते हैं तो आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। और क्या-क्या नुकसान आपको हो सकता है हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए जानते हैं कि क्या नुकसान है पुराने खाते के अगर आप उसमें लेन देन नहीं करते हैं। दोस्तों, किसी भी चीज़ की अहमियत उसके दूर जाने के बाद पता चलती है और यह बात बैंक के खाली पड़े खाते पर बिल्कुल फिट बैठती है। ऐसे खातों को डेड अकाउंट भी कहा जाता है। चाहे आपका बैंक का खाता किसी भी बैंक में हो, Punjab national bank, Bharat state bank, कोई भी बैंक हो, और कितने ही लोग अपने बैंक खाते में किसी वजह से लेन देन को बंद कर देते हैं, उसमें पैसा डालना निकालना बंद कर देते हैं, लेकिन उस अकाउंट को बैंक में जाकर बंद कराने की जहमत नहीं उठाते हैं। यह सोच करके कि खाली खाते की क्या कीमत है, कुछ नहीं। लेकिन आज का वीडियो देखने के बाद आप आज ही अपने पुराने खाते को बैंक में जाकर या तो बंद कराएँगे या फिर उसमें लेन देन शुरू करेंगे। तो नुकसान आइए जानते हैं कि क्या है। मल्टीपल अकाउंट, एक तो फ़िलहाल के समय में सोशल मीडिया पर इतने अच्छे अच्छे ऑफर देख कर के आप अपना बैंक खाता खुलवाते हैं, या फिर आपका कोई दोस्त मित्र बैंक में है तो उसके लिए भी आप अपना अकाउंट खुलवाते हैं। देखिए, अकाउंट खुलवाने के क्या कारण हैं, या तो आप सोशल मीडिया पर देख करके, यानी कि ये बैंक खाता खुलवाने पर इतना अच्छा ऑफ़र दे रहा है, ये बैंक इतना अच्छा ऑफ़र दे रहा है, इस तरीके से खुलवाते हैं। या फिर आपका मित्र या कोई दोस्त बैंक में है तो आप उसके लिए भी अकाउंट खुलवाते हैं, इसलिए आपके पास ज़्यादा खाते हो जाते हैं। ज़्यादातर bank account में मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है। ये एक हज़ार रुपये से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये के बीच हो सकता है। अब अगर डेड अकाउंट है तो एक तो इतना पैसा आपका बेकार पड़ा हुआ है जो आपने मिनिमम बैलेंस या एवरेज क्वार्टरली बैलेंस मेंटेन नहीं रखा है, तो बैंक आपसे जुर्माना वसूलेगा, वो अलग। एक तरफ कुआं तो दूसरी तरफ खाई वाली बात हो गई भाई। देखिए, अगर आपका पुराना अकाउंट बेकार पड़ा है तो एक तो उसमें आपका मिनिमम बैलेंस पड़ा है, और अगर वह मिनिमम बैलेंस कम हो जाता है तो बैंक उसमें से अपना चार्ज काटने लगता है। कई bank account पर सालाना कुछ फीस चार्ज करते हैं, वैसे तो कुछ सौ रुपये होती है, लेकिन होती तो ज़रूर है। इसके साथ ही डेबिट कार्ड की वार्षिक फ़ीस भी लगती है। आप भले ही एटीएम का पिन भूल जाएं, लेकिन फीस का मीटर ऊपर बढ़ता ही रहता है। अब डेड अकाउंट है तो साल भर बाद एटीएम बंद हो जाएगा, इंटरनेट बैंकिंग बंद हो जाएगी, फ़ोन बैंकिंग भी बंद हो जाएगी। कहने का मतलब यह है कि एक एक्स्ट्रा एंट्री बनी रहेगी आपकी लाइफ में, जिसका कोई मतलब नहीं होगा। अगर उसमें पैसा हुआ तो बिना ब्रांच विजिट किए निकलेगा नहीं, यह भी नुकसान है। आलसी, लापरवाही या फिर क्या करना, bank account ही तो है, आप यह सोचते हैं। अगर ऐसा किसी बहाने की वजह से आपने सालों अकाउंट का इस्तेमाल नहीं किया तो वो बैंकिंग की भाषा में डायमेंट्री हो जाएगा। आसान भाषा में कहें तो निष्क्रिय, लेकिन पेनल्टी लगातार लगती रहेगी, जिसका जिक्र हमने ऊपर आपको वीडियो में बता दिया है। अकाउंट आपके लिए डेड है, लेकिन साइबर अपराधियों के लिए, ठगों के लिए नहीं है। वो इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, किसी वैध लेन देन के इस्तेमाल में कर सकते हैं। हाँ, कानूनी जो कार्रवाई होगी वह आपके खिलाफ की जाएगी, आप उसमें फंसेंगे। तो इसलिए भलाई और समझदारी इसी में है कि अगर अकाउंट की आपको ज़रूरत नहीं है तो उसको पूरी तरीके से बंद करा दीजिए। एक बार बैंक ब्रांच में जाकर के यह काम ज़रूर करिए और यह काम एक बार में ही हो जाएगा। इससे एक छिपा हुआ फ़ायदा और है, सरकार और अर्थशास्त्रियों को सही आंकड़े जुटाने में मदद मिलती है। तो साथियों, अगर आपका भी पुराना डेड अकाउंट पड़ा है और आप उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं तो या तो आप उसे बंद करा दीजिए या फिर उसे शुरू करिए, उसमें लेन देन शुरू करिए, नहीं तो ये नुकसान आपको होंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।